उत्पाद भवन की हाजत में बंद नितेश लोहरा की मौत मामले को लेकर पीड़ित परिजनों ने पुलिस पर सीधा सीधा आरोप लगाया है। मामले में रविवार शाम आक्रोशित परिजनों ने सदर अस्पताल में हंगामा किया। इसके बाद शव के साथ लालपुर चौक घंटों जाम कर दिया। आवागमन बाधित होने पर प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची और परिजनों से जाम हटाने का आग्रह किया, लेकिन वो न्याय की मांग करते रहे। आखिरकार डीसी राहुल कुमार सिन्हा की न्यायिक जांच के आदेश के बाद लोगों ने जाम हटाया। डीसी ने कहा कि मृतक नितेश विश्वकर्मा उर्फ नीतीश लोहरा की मृत्यु के संबंध में पोस्टमार्टम कराए जाने की अनुमति दी गई है। शव के साथ प्रदर्शन कर रहे परिजनों ने पुलिसिया कार्रवाई पर आरोप लगाते हुए कहा कि नितेश को पीट पीट कर मार दिया गया, उसने आत्महत्या नहीं की है।
कितना चार लड़का लोग ना दारू पीने गया था तो वहाँ से गोंदा थाना से आया था ये आबकारी पुलिस लोग उठा के लोग को ले गया। ले जाने के बाद ये लोग क्या किया है कि तीन लड़का जो है पैसा दे के वो लोग निकल गया, पैसा दिया वो लोग चल गया। उसके बाद भी क्या हुआ ना कि इसके पास जो लड़का जो मरा है इसके पास पैसा नहीं था, तो तीन हजार रुपया कहीं से जुगाड़ करके दे रहा था पुलिस लोग को, तो वो लोग नहीं लिया पैसा इससे। और दूसरी बात कि क्या हुआ कि ये लोग का बोलना है कि सुसाइड किया है, जब वो आपकी निगरानी में है तो सुसाइड कैसे किया है? हाँ कैसे किया है? आप जब उसको लेके गए हैं तो बाथरूम में घुस रहा है रस्सी लेके या कंबल फाड़ के, तो आप क्या कर रहे थे वहाँ पर ही? हैं? आप अपनी जिम्मेवारी में लेके गए थे? हैं? उस अभी हम लोग चाहते हैं कि हम लोग को इंसाफ मिले। वो बच्चा का मतलब रात भर मारा, उसका कान से यहाँ से खून निकल गया, फट गया है।
रात भर रात भर मारा गया है। पोस्टमार्टम में पता चला है रात भर मारा गया, जबड़ा फाड़ा गया है उसका, पेट में लाल रंग का दाग हो गया है पूरा, लाठी चार्ज किया गया है बच्चे पे।
हाँ, गला में पूरा पूरा गला में लाल रंग का रस्सी से लग रहा है बांधा हुआ है। और उसके बाद अभी वही हम लोग का गुहार है कि उसको इंसाफ चाहिए। माँ का इकलौता बेटा था, उसका कोई सहारा नहीं है कमाने वाला। वो क्या करेगी जब ये लोग इल्जाम लगा रहे कि दारू बेचता है तो उसका घर में ना जाके इंक्वायरी करता वो दारू बेचता है कि नहीं बेचता है।
बता दिया जाता है कि वो डीलर है।
हाँ? डीलर है बोलता है, वो ड्राइवरी का काम करता है बेचारा। कल छुट्टी था, ये दोस्त लोग के साथ वो चल।
गौरतलब है कि नितेश को 6 जनवरी को उत्पाद अधिनियम की धारा सैंतालीस ए के अंतर्गत अवैध शराब बिक्री के जुर्म में गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तारी के बाद उसे उत्पाद कार्यालय न्यू पुलिस लाइन कांके में हाजत निगरानी में रखा गया था। अभियुक्त द्वारा हाजत के बाथरूम में आत्महत्या का प्रयास किया गया। इसके बाद तत्काल उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों द्वारा अभियुक्त को मृत घोषित कर दिया गया था। News Wing के लिए Ranchi से रफी समी की रिपोर्ट।